हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो एंड तक ज़रूर देख लेना और साथ ही साथ बहुत इन्फॉर्मेटिव भी होने वाली है। तो इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ API क्या होता है, application programming interface, इसका कहाँ यूज़ होता है मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। आपने देखा होगा जब हम जोमेटो पे या स्विगी पे या हम ओला उबर हम इस्तेमाल करते हैं तो इसके अंदर आपने देखा होगा एक मैप आता है जिसमें हम उनको ट्रैक कर सकते हैं। जैसे हमने कोई ऑर्डर बुक किया और उसमें हमें पता चल जाता है कि भाई मैप के थ्रू कि हमारा ऑर्डर हमारा इस वक्त कहाँ तक पहुँच गया और हम उसको आसानी से उसको ट्रैक कर सकते हैं। ये सब कैसे पॉसिबल होता है? ये API के थ्रू पॉसिबल होता है। अब भाई बात कुछ ऐसी है, जब हम जोमेटो पे या स्विगी पे हम ऑर्डर बुक करते हैं, जब हमें दिखता है कि भाई हमें मैप में पता चल जाता है कि भाई हमारा ऑर्डर कहाँ तक आ चुका। अब ये पता लगाने के लिए भाई जोमेटो डायरेक्ट गूगल मैप से तो नहीं पूछेगा भाई कि भाई हमें इसका डाटा प्रोवाइड करवा दो कि भाई ये कहाँ तक पहुँच गया, या या जोमेटो की कोई अपनी सैटेलाइट तो नहीं है। जोमेटो को ये डाटा कहाँ से मिलता है? वो डा, वो डाटा लेता है गूगल मैप के थ्रू, ठीक है, क्योंकि भाई सैटेलाइट गूगल मैप मैप से अटैच है तो गूगल मैप के थ्रू वो अब सारा का सारा डाटा ट्रैक कर लेता है हमारा, कि इस जिस वजह से हम, हम, हम जिस वजह से हम उसको डिलीवर बॉय को पता लगा सकते हैं कि भाई इस वक्त हमारा प्रोडक्ट कहाँ तक पहुँच गया या हमारा कोई जो हमने कुछ फूड ऑर्डर किया वो कहाँ तक पहुँच गया। तो अब मैं आपको बता देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट बात है, थोड़ा सा आप इसमें थोड़ा सा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जो जोमेटो है वो डायरेक्ट मैप के पास नहीं जाता, वो API के थ्रू कॉन्टैक्ट करता है। जोमेटो जो है डायरेक्ट गूगल मैप के थ्रू डाटा एक्सेस नहीं करता, इसलिए बीच में एक सिक्योरिटी सिस्टम होता है जिसका नाम है API. तो जोमेटो क्या करता है भाई, अपनी रिक्वेस्ट API के पास भेजता है, API फिर गूगल मैप के पास जाता है कि हमारे पास क्या ये डाटा अवेलेबल है। जब API गूगल मैप से पूछेगा कि आप हमारे पास ये डाटा है, अगर होगा तो भाई वहाँ से आपको एक्सेस मिल जाएगा, और अगर नहीं होगा तो भाई वहाँ पर एरर आ जाएगा। आपने कभी-कभी देखा होगा कि भाई मैप में प्रॉपर लोकेशन शो नहीं होती, इस वजह से वो वहाँ पर हमारा डाटा ट्रैक नहीं कर पाता गूगल मैप, ठीक है। तो इस वजह से कभी-कभी मैप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो जो गूगल मैप है उसको हम क्या बोलेंगे, Google map API. I hope आप API का मतलब तो समझ गए होंगे, API क्या होता है। अगर मैं एक आसान सी भाषा में आपको समझाऊं कि API क्या होता है, तो भाई जैसा हमने कोई स्विगी पर ऑर्डर किया, वो हमारा डाटा ट्रैक करने के लिए API के पास जाएगा, API गूगल मैप के पास जाएगा, ठीक है। गूगल मैप के पास अगर वो डाटा होगा तो भाई वहाँ से उसको एक्सेस मिल जाएगा, नहीं डाटा होगा तो उसको वहाँ से मतलब एरर आ जाएगा, ठीक है। आप I hope समझ गए होंगे API का मतलब। तो यहाँ पर जो API का जो मेन रोल है वो है कि डाटा को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाना, इसलिए हम API को application programming interface बोलते हैं। तो जब हम ऑर्डर करते हैं स्विगी पे और हम उसको ट्रैक करते हैं बंदे को, तो उसमें ट्रैक के दौरान ये है कि भाई उसमें जो जोमेटो होगा या स्विगी होगा वो API के पास जाएगा, API फिर गूगल मैप के पास जाएगा, वो वहाँ से उसकी परमिशन लेगा। अगर वो डाटा अवेलेबल होगा, मतलब गूगल मैप अगर वहाँ पर अवेलेबल होगा कि हाँ भाई हम इसको बंदे को ट्रैक कर सकते हैं ईजिली से, तो वो हमें वहाँ से एक्सेस दे देगा, नहीं तो हम वहाँ से वहाँ पर एरर आ जाएगा। जब हम प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो आपने दो ऑप्शंस वहाँ पर देखे होंगे, sign up with Google, sign up with Facebook. अब ये फीचर्स क्यों एग्जिस्ट करते हैं? अब किसी ने भी एप्लीकेशन बनाई है तो यूजर्स जाकर के एक एक को चेक ना करे कि भाई इसके क्रेडेंशियल कैसे हैं। अब वो काम गूगल के और फेसबुक के बड़े-बड़े डाटाबेस ने किया हुआ है। अभी एप्लीकेशंस क्या करती हैं, वो डायरेक्ट गूगल से पूछ लेती हैं, google api के थ्रू, Facebook API के थ्रू कि इसके क्रेडेंशियल कैसे हैं, क्या इसको हम डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं। अगर ये वैलिड यूजर्स हैं, मतलब जिन्होंने एप्लीकेशन बनाई है, अगर ये वैलिड यूजर्स हैं तो ये फेसबुक और गूगल अपनी एप्लीकेशन, अपने इसमें API में उसको एग्जिस्ट कर लेते हैं, नहीं तो उस एंट्री को एक्सेप्ट नहीं करते, डिनाई कर देते हैं। अब मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पर एक API की का भी इस्तेमाल किया जाता है जो कि एक सिक्योरिटी के तौर पर इसको यूज़ किया जाता है ताकि हमारा डाटा कोई भी लीक ना हो, हमारा डाटा सिक्योर रहे, इसलिए हम API की का भी इस्तेमाल करते हैं। अब भाई API से हमें दो बेनिफिट होते हैं। सबसे पहले सिक्योरिटी, जैसा हमने कोई स्विगी से ऑर्डर बुक किया तो वो डायरेक्ट जा करके गूगल मैप के पास नहीं जाएगा, गूगल मैप API के पास नहीं जाएगा, वो एक नॉर्म, वो एक जो बीच की जो लेयर है API, उससे पहले उसका डाटा पहले उससे एक्सेस लेगा, उसके बाद फिर API होगा, वो फिर गूगल मैप API के पास जाएगा। अगर उसको लगेगा कि हाँ भाई ये वैलिड यूजर्स है तो वहाँ से रिटर्न आ जाएगा, नहीं तो वहाँ पर एरर दिखा देगा। एक तो ये है सिक्योरिटी, और भाई दूसरी सिक्योरिटी है हमारी मॉनिटरिंग की। कोई भी API जो है उस पर अनलिमिटेड रिक्वेस्ट नहीं भेज सकती, उसके साथ साथ जो भी रिक्वेस्ट है उनको आपको सही तरीके से भेजना पड़ेगा, आप अनवांटेड रिक्वेस्ट नहीं भेज सकते, और साथ के साथ आप इलीगल एक्टिविटी भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो सारी की सारी एक्टिविटी आपकी ट्रैक हो रही है। आप, आप कुछ इलीगल एक्टिविटी तो नहीं कर रहे, तो वो सारी की सारी एक्टिविटी आपकी ट्रैक हो रही है। API के थ्रू आपकी जो एक्टिविटी है वो मॉनिटर हो रही है, इस वजह से दो बेनिफिट ये बहुत अच्छे हैं, और API की की तरफ से ये मॉनिटर हो रहे हैं दोनों चीज़ें, मतलब सिक्योरिटी भी और मॉनिटरिंग भी इसके अंदर दोनों के दोनों हो रहे हैं। हम क्या-क्या एक्टिविटीज़ उनके अंदर कर रहे हैं उन पर भी ये मॉनिटर कर रहे हैं ताकि कोई इस तरह की एक्टिविटी ना हो जिससे कोई नुकसान पहुंचाया जा सके। तो ये, ये हमें, अ, टाइम टू टाइम उस पर हमें मॉनिटर करते रहते हैं। तो भाई अब मैं आपको बताऊंगा API का यूज़ क्या है। जैसा हम कोई अपना प्रोजेक्ट वगैरह बनाते हैं और हम चाहते हैं कि भाई ये प्रोजेक्ट हमारा लीक ना हो, इस वजह से हम API का इस्तेमाल करते हैं। और API, सबसे पहले हम API के पास रिक्वेस्ट सेंड करेंगे, API हमारे गूगल के पास रिक्वेस्ट सेंड करेगा, वहाँ से जब उसको डाटा मिलेगा तभी हम वहाँ से रिवर्ट आएगा, तो हम API के थ्रू अपनी चीज़ों को सिक्योर रख सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और API के बारे में थोड़ी सी जानकारी मिली होगी। बाकी और वीडियोस में आपको मैं और वीडियोस में आपको मैं और डीपली बताने की कोशिश करूंगा भाई API का क्या इस्तेमाल होता है और हमें कहाँ ज़रूरत पड़ती है, डीपली मैं आपको बताऊंगा। आशा करता हूं आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.